यह ओ टूओ के चीक लिप टेंट्स हैं इसके दर इंटोटल फॉर शेट आते हैं हर एक के अंदर आपको 4.5 ml जो है वह मलता है वाटरी वाटरी से वाटर बेस से टेंट्स हैं यह मुझूद है और इंटोटल फॉर शेट से दिस शेट नमबर फॉर कि वान कि टू कि एंट्री कलर कोट से भी हम देख सकते हैं कि कौन सा वाला किस किसम का कलर होगा सो यह मैंने कंप्लिशन के शेट के रेंज पूरी हो जाए सो उस चेकर में में ले लिया था ददन दार्ट यह औरेंज कलर का है और मुझे तो बिलकुल भी मेरे मूपे ठीक नहीं लगेगा सो दिस रोज रेड और यह वाला जो है वह रोज रेड शेट है और जो जीरो वन है वह फ्लावर मील के नाम से यहां पर यह मैंने दोबारा खरीज़ा था क्योंकि पहले मेरे पास्ट था वह खतम हो चोगा था लेकिन फॉर मी यानि कि जो मेरा परसनल एक्सपीरियंस है जीरो वान शेड इस वेरी प्रेटी वेरी नाइस क्यूंकि यह बिलकुल नाच्रल सा पिंक फ्लश देता है इसे नाच्रल यह भी देख लें कि यहां पर उसके उपर उने एक इस प्रेसर ले लिखा क्या हुआ है तो रूज वाटर कलर लीप अंचीक टेंट फोर एमल जो है आपको इसकंद मलता है इस लिस्ट ओफ इंग्रीडियंट्स और साफ नियाहां पर रहे रेक्मेंडेशन दी है कि आप इस वाओ तो जो अंग्रेशी लिखी में इसको ना पढ़ा जाए इसको खोल कर देख लेते हैं तो यह हमारे पास आगे हैं यह हमारे पास है जी शेड नंबर 01 फ्लावर मील यह खटा ओरंज रंग है 02 02 sweet orange and then we have shade no 3 cherry red or shade no 04 rose red so इसके अंदर से this one is amazing shade no 1 देख लेते हैं जी यह है आपके पास shade no.1 this one is extremely pretty मैं मतलब बहुत खूबसूरत बहुत अच्छा shade है लेकिन इसका एक मसला यह है कि उसके अंदर जो container है ना उसका blush brush जो है वो इस तरह रखा है कि जो brush की टेप है ना वो इस जगा कर रूख जाती है इस जगा कर रूख जाती है और जो नीचे वाला प्रॉडक्ट है ना उसको निकालने के लिए ना आपको में यह रबड यूज करना पड़े हैं कुछ और कि उसकी जो टेप है वह एंड तक पहुंचती नहीं है बाट अधर तन दाट इसकी staying power बहुत अच्छी है सुबह का लगवा शाम तक लगा रहता है और ऑफी अच्छा बड़ा नाच्राल सपहक यूज के लिए और है शेड नंबर 02 है इस और इंज कालर और यह मारे पास शेयर नंबर 3 है विच इस और इंजी रेड तो आइंड नो कि यह सको और यह एंड क्यों कह रहे है इसको वह कहते हैं जी cherry red है बट अब दिस इस क्वाइट औरंजी शेड and then we have red rose जो कि शेड नमबर 4 है और यह जी हमारे पास है शेड नमबर 4 तो फ्रैंक्ली स्पीकिंग मैंने खरीद यह सब्सक्राइब कर लेना चाहिए अगर हम देखें इसमें से शेड नमबर 2 और 3 को एजली अवाइड किया जा सकता है अगर आप मीडियम से कंप्लेक्शन के हैं अगर यह नहीं कि आप बिल्कुल कागल जैसे सफेद नहीं है देन 2 & 3 is not a very good option 2 interestingly फिर भी इसे निस्पतन कम थोड़ा सा पीची सा है यह तो बिल्कुल और इंज है जो चैरी डैड है तो उसमें शेयर नमबर 1 & 4 are the safest options this is the prettiest one then second number पर यह यह तीसरे नमबर पर और यह चौतरे नमबर पर इन दोनों को skip करना है तो बेश्यक मेरा खार में अगर मैं दुबारा खरीदने की बात करूं तो शायद मैं two or three को purchase नहीं करूंगी one तो मैं definitely purchase करूंगी and fourth one is the second best option in this series last करते है especially यह out of stock रहता है अक्षर बेश्टर ही मिलता भी नहीं है बुफास्ट वाला